Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, प्रभात खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ शक्तिलोचन। इस समय Bihar बोर्ड इंटर परीक्षा को लेकर के काफ़ी ज़्यादा गहमागहमी है। आज से Bihar board का इंटर परीक्षा जो है, 12वीं की परीक्षा जो है वो शुरू हो गई है और इस समय हम राजधानी पटना में हैं। हम आपको दिखाएं कि कोरोना के काल में इस तीसरे लहर में किस तरह से परीक्षा का जो है वो आयोजन किया जा रहा है। ये अभी बताएं कि इस समय ये आप सामने स्कूल देख रहे हैं, बांकीपुर राज्य की बालिका उच्च विद्यालय है। ये सेंटर जो है वो तैयार किया गया है और अभी अंदर परीक्षाएं चल रही हैं। इस समय हम आपको दिखा रहे हैं कि ये किस तरह से स्टूडेंट के साथ, परीक्षार्थियों के साथ जो आए हुए गार्जियंस हैं, वो उनके अभिभावक हैं, वो अपने स्टूडेंट का वेट कर रहे हैं। वो अंदर परीक्षा के लिए सारे स्टूडेंट जा चुके हैं। कोशिश करते हैं सबसे बात करने की। अंदर अभी एग्जाम चल रहा है, अंदर
जी एग्जाम चल रहा है अंदर हूँ।
किसका पेपर चाहिए, आपके साथ कौन आए हैं?
मेरा रोशनी परवीन आई है।
अच्छा, तो बच्चा जो है इस बार कैसा, एक तो कोरोना का चल रहा है लहर, कैसा तैयारी वगैरह, कुछ ज़्यादा जो है वो मेहनत करना पड़ा बच्चों को, क्या दिक्कत क्या आई?
हाँ, मेहनत करना पड़ा। ठीक है, यही कोरोना लेके दिक्कत थोड़ा बढ़ा भी है।
थोड़ा थोड़ा दिक्कत ज़्यादा। कैसा ये अभी आपके साथ कौन आए हुए हैं अंदर, कोई एग्जाम देने?
हमारी सिस्टर आई हुई है।
अच्छा, इस बार आप एग्जाम दिलवाने आई हुई हैं?
हाँ जी हाँ, मैं एग्ज़ाम दिलाने आई हूँ।
अच्छा, तो इस बार जो है सिस्टर, तो बहनें तो काफ़ी एक दूसरे से डिस्कस करती हैं चीज़ों को, तो ये तैयारी कितना टफ रहा उनके लिए इस बार?
तैयारी देखिए, पढ़ने वाले बच्चे के लिए तैयारी टफ नहीं रहता है। जो हमेशा मेहनत करती है, पढ़ाई करती है, तो उनके लिए कुछ ये नहीं है, क्योंकि ये तो हर साल का ये है। जो पढ़ाई है तो पढ़ाई तो पढ़ाई होता ही है कि नहीं।
अब ऐसे ही 5 साल तक बन ही रहे,
तो अब कोरोना को लेके थोड़ा सा यही है कि क्लास, स्कूल वगैरह सब कुछ बंद कर दिया गया, जिससे बच्चा लोग का स्कूल, ट्यूशन, बाकी सब चीज़ में डिस्टर्बिंग हो रहा है। लेकिन फिर भी मेहनत बच्चा करना थोड़ी छोड़ेंगी, सब तो मेहनत करेंगे।
तो ये ट्यूशन वगैरह जो ऐसे कोचिंग सेंटर, ट्यूशन वगैरह, ये इस बार तो बहुत मुश्किलें आए हुई।
हाँ, ऑफ कोर्स ये सब कुछ घर पे तैयारी हुआ है।
घर पर तैयारी हो रही।
तो घर पे कैसे, मतलब डिजिटल इस पे, वगैरह पे,
हाँ ऑफ कोर्स, हाँ नहीं यूट्यूब पे नहीं। अब जैसे हमसे छोटी है या फिर हमसे बड़ी है तो हम कुछ हम बता दिए, कुछ फैमिली में बड़े जिसको पता है वो बता दिया, यही होता है।
तो इस तरह से तैयारी हुई है। तो ये पहला पेपर ही अभी चल रहा है।
हाँ, ये फर्स्ट पेपर है।
चलिए, तो ये देखिए किस तरह से अभी हम अभिभावकों से जानने की कोशिश की, कुछ और गार्जियन से बात करेंगे, देखेंगे कि किस तरह से चैलेंज उनके लिए रहा है इस बार का इंटर एग्जाम जो है। बात करते हैं यहीं पर, मैं अंदर एग्जाम दिलवाने आए हुए हैं, तो किस चीज़ का पेपर है आज?
आज हिंदी।
हिंदी का। तो कहाँ से आए हैं आप?
रामकृष्णा नगर। बाइक
रामकृष्ण नगर। तो इस बार जो है बच्चे को क्या ज़्यादा जो है लड़ाई करना पड़ा है तैयारी के लिए?
तैयारी के लिए क्या तैयारी है? कुछ कोई तैयारी नहीं है, कोई
क्या क्या दिक्कत है? कोई तैयारी? कारण क्यों?
कोरोना, पढ़ाई तो हुआ नहीं, नहीं हुआ,
कोरोना में क्या पढ़ाई नहीं हुई? तो वो इस बार जो है वो थोड़ा सा तो हमको लगता है नर्वस है।
नर्वस है बच्ची, नर्वस है।
तो बच्चा जो अंदर गया वो किस तरह से क्या बोल के गया है? पूरा फिट
मैं तो बोली माँ तुम चिंता नहीं करो, जो होगा सो अच्छा होगा, बस भगवान भरोसे।
अच्छा होगा, <laughs> भगवान भरोसे। तो देखिए इस बार जो है वो भगवान भरोसे भी गाड़ी चल रही है। बच्चा जो है वो थोड़ा नर्वस है, गार्जियन इंतजार में है कि बच्चा बाहर निकलेगा तो बताएगा कि क्या इस बार एग्जाम कैसा रहा है। लेकिन फिलहाल जो अभी अभिभावकों से जान रहे हैं कि इस बार दिक्कत आई है। पढ़ाई किस तरह से तैयार किया है बच्चा, इस बार तैयारी कैसे किया है,
तैयारी तो मेरा बच्चा अच्छा से किया है, घर ही पे।
कैसे किया? घर पे।
हाँ,
तो कोचिंग और स्कूल वगैरह तो बंद था, तो घर पे कैसे पढ़ रहा था?
नहीं बंद था, घर ही पे अपना कोशिश की, पढ़ी है घर ही पे। हाँ, अच्छा पढ़ी है।
मोबाइल पे क्या कैसे पढ़ाई किया है?
क्या कुछ नहीं।
मोबाइल से गेस पेपर से क्वेश्चन पूछ पूछ के बुक से पढ़ के और क्या।
पूछ कर है मोबाइल का इस बार रहा है
जी जी जी, अब वही देखना है।
मोबाइल रहा, मोबाइल बहुत अच्छा नेट और क्या।
तो वो मतलब पहले जो है अभी देखते हैं कि माँ या बहन मोबाइल जैसे देखती हैं तो कहती है मोबाइल छोड़ो किताब पर लगो।
अब तो वो
इस बार माँ कह रही थी कि मोबाइल पर लगो।
पढ़ो। हाँ हाँ, मोबाइल इंटरनेट बाहर वाला है।
इस बार मोबाइल देख करके डांट नहीं लग रहा था। देखिए और बात करते हैं, कुछ और भी हमारे साथ गार्जियंस हैं। क्या कैसा अंदर एग्जाम चल रहा है, तैयारी कैसा हुआ है इस बार?
जी जी सर, बहुत अच्छी तरह से की है तैयारी,
ये कोरोना वाला जो है उसमें कोई दिक्कत नहीं आया?
कोई दिक्कत नहीं। मोबाइल से ऑनलाइन पढ़ाई की है जी,
ऑनलाइन पढ़ाई का ये जो है वो शुरू, तो ऑनलाइन पढ़ाई का फायदा मिलता है।
अब फायदा मिलता है जी सर।
अच्छा, आज बजट आया हुआ है, पता है सरकार जो है बजट लाई है तो उसमें भी डिजिटल पढ़ाई को जोड़ दे रही है, तो इसका फायदा मिलेगा?
अब तो मिलना चाहिए, मिलना चाहिए।
मिलना चाहिए। तो डिजिटल पढ़ाई का फायदा है कि बेटी आराम से घर में पढ़ ले रही है। तो देखिए और बात करते हैं इस समय हमारे साथ और भी बहुत गार्जियन जो है, इस बार कैसा एग्जाम अंदर बच्चे दे रहे हैं?
हाँ, बच्चे तो दे रहे हैं।
काहे इतना मायूस आप क्यों हैं? धूप लग रहा है या फिर इतना चेहरा लड़ते थोड़ा
मायूस नहीं, नहीं मायूस नहीं है। लोग परीक्षा देने आए हैं, हम सब गार्जियन रोड पर बैठे हुए हैं, एंजॉय कर रहे हैं।
काहे एंजॉय कर रहे हैं?
<laughs>
तो ये इस बार क्या कितना मतलब थोड़ा परेशान किनका अभी अंदर कौन है आपका?
मेरा बेटी है।
बेटी अंदर। तो इस बार बेटी कैसे तैयारी की है?
हाँ, अच्छे तैयारी किया है, ऑनलाइन है।
ऑनलाइन कोचिंग वगैरह जो है वो तो बंद हो गया,
हाँ, सब बंद हो गया है, ऑनलाइन ही पढ़ी है, जो पढ़ी है वो क्या लिखती है।
तो ऑनलाइन जो है किस तरह से मोबाइल पे?
हाँ, हाँ, ऑनलाइन मोबाइल से तैयारी की है।
अच्छा, एक बात बताइए कि पहले जो है, या हम ही लोग अपने बात करें तो माँ देखती थी मोबाइल तो कहती थी पढ़ेगा लिखेगा नहीं, मोबाइल में लटका हुआ है। और इस बार माँ अब मतलब बोल रही है कि मोबाइल में है मतलब पढ़ रहा है।
हाँ, मजबूरी है, समय है जैसा है, और कोरोना के चलते अब जैसा सुविधा बना दिया है वही सुविधा चल रहा है।
चलिए, मेहनत हुआ है, पढ़ाई हुई है तो परिणाम भी अच्छा होगा। और बात करते हैं, अभी इनके पास से भी रिएक्शन आ रहा था, काहे की मजबूरी है बताइए आप?
मजबूरी कोरोना है और क्या, कॉलेज में पढ़ाई हो ही नहीं रहा है, बंद हो जा रहा है, तो क्या करें, मजबूरी है कि मोबाइल लेके पढ़ो बेटा, और कोई उपाय नहीं है, कोचिंग भी बंद है।
तो कैसा जो बच्चा अंदर अंदर कौन गया है एग्जाम, क्या बोल के गई, तैयारी कैसा, नर्वस थी या फिर खुश थी?
ये हमारी नर्वस नहीं थी पढ़ने में, तो अपना कह रही कि मम्मी हम तो कर लिए हैं, अब हम लोग है कि रोड पर बैठ के तपस्या कर रहे हैं सब, और नहीं तो क्या, बच्चे अंदर परीक्षा दे रहे हैं, हम लोग बाहर तपस्या कर रहे हैं।
हाँ, तपस
गाड़ी गिन रहे हैं।
क्या गाड़ी गिन रहे हैं?
हाँ, तो क्या बोले, नहीं पानी है, नहीं बाथरूम का जगह है, यहाँ पर ही गोल घर भी है, तो भी बंद है।
गोल घर देखिए।
देखिए, एक समस्या और आई है अभी सामने, ये भी एक समस्या और आई है कि गार्जियन, ये लेडीज जितनी बैठी हुई हैं, इनका कहना है कि हम, और ये वास्तविक है कि एग्जाम सेंटर के बाहर गार्जियन इतनी महिलाएं बैठी हुई हैं तो
नहीं है, नहीं गोल घर भी बंद है। गार्जियन हम लोग बाहर नहीं निकलते, रोड पर बैठे हैं, सब लोग मुंह देख रहा है, पानी नहीं मिल रहा, बाथरूम लगे कहाँ जाएंगे बताइए? वो समस्या नहीं
तो ये एक समस्या ये भी है, इसको पॉइंट आउट करना चाहिए।
होगा। पापा के पास पैसा नहीं है, हर चीज बंद रहता है, तो पैसा ऑनलाइन पढ़ाई कहाँ से बच्चा लोग करेगा, तैयारी कैसे करेगा?
तो वो
किसी के पास मोबाइल नहीं है, सबके पास मोबाइल नहीं रहता है।
तैयारी में दिक्कत आई,
अब दिक्कत आई कि क्या आई, तो बच्चा लोग पढ़ के निकल जाएगा, रिजल्ट अच्छा आ जाएगा तो समझेंगे कि पढ़ लिया। मेरा वही कहना है।
तो मतलब कि कोरोना में दिक्कत हुआ है। बहुत फायर हैं आप, पूरा बहुत गुस्साए हुए हैं आप,
बहुत गुस्साए हुए हैं, शुरू से गुस्साए हुए हैं।
क्यों गुस्साए हुए हैं?
हाँ, वो दिक्कत आया, कम कमाए खर्चा ज्यादा।
क्या क्या खर्चा किसमें ज्यादा?
क्या पढ़ाई में खर्चा, चार चार बच्चा पढ़ने वाला है तो कहाँ से लाएंगे 20 रुपया 30 रुपया महीना? अब दुकान बंद है, पढ़ाई नहीं, बच्चा लोग का लाइफ बर्बाद हुआ इस बार। क्या हुआ, अब देखिए रिजल्ट कैसा आता है, बच्चा लोग को इतना कोशिश करके अंदर भेजे हैं।
तो रिजल्ट भी बढ़िया आएगा, खुश होइए पहले कि रिजल्ट बढ़िया आएगा। हाँ, तो रिजल्ट बढ़िया आएगा तो सब चीज़ जो है वो बढ़िया हो जाएगा। तो ये हम आपको दिखाएं कि आज इंटर परीक्षा को लेकर के कितना बदलाव आया है कोरोना काल में। ये कोचिंग इंस्टीट्यूट जितने भी टीचर्स वगैरह हैं वो मजबूर थे, बच्चे पढ़ाई के लिए बाहर नहीं जा पा रहे थे, डिजिटल मोड पे पढ़ाई हुई है, एग्ज़ाम देने बच्चे आए हैं, अंदर हैं, गार्जियंस को उन्होंने आश्वस्त किया है कि हम अच्छी तैयारी में हैं, आप निश्चिंत रहिए, परीक्षा में हम अच्छे मार्क्स से अव्वल होंगे। लेकिन इस चैलेंज के बीच में किस तरह से कन्वर्ट हुआ पूरा का पूरा सिस्टम और डिजिटल मोड पे चला गया, पढ़ाई उसी तरह से हुई, तैयारी उसी तरह से हुई और एग्ज़ाम में अब रिजल्ट का इंतजार होगा। तो ये आज एग्ज़ाम देके बच्चे बाहर निकलेंगे तो वो बता पाएंगे कि किस तरह से क्वेश्चन में जो है उनको क्या परेशानियां आई प्रश्न पत्र में और हल उन्होंने किस तरह किया।
एग्जाम सेंटर पे अभिभावक जहां एक तरफ बच्चों का इंतजार कर रहे हैं, परीक्षा के लिए बच्चे अंदर गए हुए हैं, वहीं देखिए ये इन लोगों की उम्मीदें जो है वो ये बादाम और भूजे पे टिकी हुई है। और ये भैया भी हमारे साथ हैं, कहीं ना कहीं ये रोजगार का भी एक विषय है। यहाँ पर बात करते हैं, कैसी बिक्री हो रही है?
सर लॉकडाउन चल रहा है तो थोड़ा मंदा मंदी है, उतना बिक्री नहीं होता है।
कहाँ मंदा है इतना तो सब है।
परीक्षा आज नहीं है और तो सब दिन उसी है।
आज परीक्षा में विशेष क्या आपको फायदा
और कुछ गार्जियन लोग आल हैं तो कुछ बिक रहा है और क्या चीज होगा।
दिख रहा है यहाँ?
हाँ, और घूमने वाला जगह सब बंद है तो हम लोग घूमने वाला जगह पर लगाते हैं, घूमने वाला जगह बंद सब
ये देखिए हमारे सामने ही हम गोलघर के पास हैं, तो इनका ये बहुत जो अभी गाइडलाइन है उसके हिसाब से आप अंदर घूम नहीं सकते, अंदर घूमने के लिए पर्यटक जा नहीं सकते। तो देखिए ये यहाँ पर एक रोजगार का भी जो विषय है, इन्होंने बताया कि जब गोलघर बंद है तो उसके सामने जो एग्जाम सेंटर है उससे उम्मीदें हैं। और कितना आज बिक्री कैसा रहा है आपका?
नहीं, गार्जियन लोग आल हैं परीक्षार्थी के हो तो कुछ बिका है, ऐसा बात नहीं। हाँ,
तो वैसे आपको जो है कोरोना में दिक्कत हुआ लॉकडाउन में?
दिक्कत हो, 8 बजे बंद हो जाता है हम लोग का, तो कुछ तो दिक्कत हो ही जाता है।
लॉकडाउन तो अभी है नहीं, दिक्कत हो जाता है। तो इस तरह से आप देखिए कि किस तरह से ये इसके सहारे गार्जियन है और गार्जियन के सहारे जो ये हमारे भाई साहब यहाँ पर सबको मजबूत किए हुए हैं, फ्रेश रखे हुए हैं अपने बादाम के साथ, भूजे के साथ। तो ये रोजगार का भी एक विषय है कि इन लोगों को डिपेंड रहते हैं कि यदि परीक्षा है, अभिभावक रहेंगे, यहाँ लोग रहेंगे तो हमारी बिक्री भी होगी। तो खैर ये इंटर एग्जाम सेंटर से हम आपको अपडेट दे रहे हैं, हम आपको रूबरू करा रहे हैं उन अभिभावकों के साथ जिन्होंने बच्चों के साथ उस संघर्ष को देखा कि कोरोना काल में वो किस तरह तैयार हो सके।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।